दोस्तों, वीडियो देख के कमेंट करिएगा हमारा दोस्त Peter rabbit आपको कैसा लगा। मूवी की शुरुआत होती है जहां पर हम देखते हैं थॉमस और बी की शादी हो रही होती है। तभी पीटर एक ड्रीम देखता है कि उसने थॉमस को मार के वहां से भगा दिया है और फिर उसका ड्रीम टूट जाता है। कहानी आगे बढ़ती है। एक बुक शॉप था जहां पर सारे बच्चे Peter rabbit की बुक खरीद रहे थे और बी से उनकी कहानी पूछ रहे थे। यहाँ पे थॉमस पीटर से कहता है कि तुम हमेशा इन लोगों के लीडर क्यों बने रहते हो? तो पीटर कहता है, मैं कब लीडर बना? इसी के साथ उसे लगता है कि सब उसे बुरा समझते हैं। फिर पीटर को फर्स्ट मूवी वाला माउस मिलता है जो उससे कहता है, मैंने तुम्हारी बुक्स पढ़ी है, और ये भी कहता है कि थॉमस और बी तुम्हें अनदेखा कर देंगे जब उनके बच्चे होंगे। इसी के बीच में पीटर के हाथ से स्टैंड गिर जाता है और विंडो टूट जाती है। थॉमस उसे डांटता है, लेकिन बी कहती है इन पर गुस्सा मत करो। तभी बी को एक लेटर मिलता है। एक बुक पब्लिशर नाइजल उसकी बुक पब्लिश करना चाहता था। ये दोनों बहुत ही खुश होते हैं और ये सभी अपने फार्म हाउस पहुंच जाते हैं। अब ये rabbits कोई भी वेजिटेबल खा सकते थे थॉमस के टोमेटोज के अलावा। और फिर पीटर देखता है उसका एक दोस्त टोमेटोज चोरी कर रहा होता है, तो पीटर उसे मना करता है और सारे टोमेटोज वापस ले जा रहा था। लेकिन उसी वक्त थॉमस उसे देखता है और उसे गलत समझने लगता है। पीटर को बुरा लगता है और फिर थॉमस, बी और सारे rabbits नाइजल से मिलने जाते हैं। नाइजल बी से मिलकर कहता है, मैं तुम्हारी बुक्स को बड़े लेवल पर पब्लिश करना चाहता हूँ। मैंने सभी के कैरेक्टर दिखाए हैं, मगर उसने पीटर को थोड़ा सा एविल लुक दिया था और नॉटी भी। ये देखकर बी कहती है, हमारा पीटर नॉटी हो सकता है मगर वो बुरा कभी नहीं हो सकता। पीटर ये सुनकर हर्ट हो जाता है। फिर नाइजल उन्हें एक बड़ा सा पोस्टर दिखाता है जिसमें उसने पीटर को अलग से एविल लुक दिया होता है। इसके बाद पीटर वहां से अकेला जाने लगता है। फिर उसे एक ओल्ड rabbit मिलता है जिसका नाम बार्नबस था। पीटर कहता है, तुम चोरी क्यों कर रहे हो? बार्नबस कहता है, यही तो हमारा काम है, नहीं तो हम खाएंगे कैसे? तुम मुझे अच्छे rabbit लगते हो। पीटर अपनी तारीफ सुनकर खुश हो जाता है और वो भी चोरी करने लगता है, लेकिन तभी शॉप की ओनर वहां आ जाती है और ये लोग भाग जाते हैं। फिर बार्नबस कहता है, तुम्हें देखकर मुझे मेरा पुराना दोस्त याद आ गया, वो भी तुम्हारी तरह नदी के किनारे ही रहता था। फिर पीटर उसे अपने फादर के नाम बताता है। बार्नबस कहता है, ये तो मेरा पुराना दोस्त है, हम साथ में ही रहा करते थे। फिर वो लोग डस्टबिन में मस्ती करने लगते हैं, लेकिन वो लोग पकड़े जाते हैं। उन्हें सेल करने के लिए एक शॉप में ले आया जाता है। यहाँ दूसरी तरफ नाइजल बी से कहता है, उसके पास एक और ऑथर था, वो भी एनिमल लवर था और वो सुपरस्टार बन गया। बी सोचती है वो भी फेमस हो जाएगी। यहाँ पर पीटर और बार्नबस जिसके यहाँ जाते हैं, वहाँ के बच्चे rabbit के साथ बहुत ही बुरी तरह से खेलते हैं। कमरा बंद होने पर दोनों केज तोड़कर वहां से निकल जाते हैं और किचन में पहुंच जाते हैं और बार्नबस खाना चुराने लगता है। पीटर को यह अच्छा नहीं लगता, लेकिन बार्नबस की बातों में आकर वो भी खाना चुराने लगता है। फिर पीटर पूछता है, हम इतने खाने को बाहर कैसे ले जाएंगे? तो बार्नबस अपनी टीम को बुलाता है जिसमें एक माउस और दो कैट भी थी। वो लोग एक प्लान बनाते हैं और पीटर से बताते हैं कि हम इंसान बनकर यहाँ से निकल सकते हैं। तभी इस घर की ओनर वहाँ पहुंच जाती है और पीटर कहता है, मैं ऐसे ओनर के साथ रहना जानता हूँ और इन्हें कैसे सबक सिखाना मैं ये भी जानता हूँ।
वो लोग उस लेडी को बहुत परेशान कर देते हैं। ये सभी अपने घर पहुंचते हैं जहां पर ये अपना खाना सेव रखते थे। हम देखते हैं वहां एक पिग आता है। बार्नबस पीटर से कहता है तुम इससे लड़ाई करो, तो पीटर डर जाता है और कहता है मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता। और तभी सब पीटर पर हंसने लगते हैं और कहते हैं ये तो हमारा ही दोस्त है, हम तो मजाक कर रहे हैं, तुम बहुत अच्छे rabbit हो। पीटर को अंदर ही अंदर खुशी होने लगती है, उसे लगता है कि कोई तो उसे अच्छा समझता है। जाने से पहले बार्नबस पीटर से कहता है तुम्हारे डैड के साथ हमने बहुत ही बड़ा प्लान बनाया था ताकि हम कभी भूखे ना रहें, लेकिन अब ये प्लान सक्सेसफुल नहीं हो सकता क्योंकि अब मेरे पास ऐसा कोई नहीं है जो इसे पूरा कर सके। पीटर कहता है मैं उसे ज़रूर पूरा करूंगा। तभी यहाँ पर थॉमस और बी पीटर को ढूंढते हुए आ जाते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं। अगले दिन वो सब एक बड़े ग्रीन फील्ड में पहुंचते हैं जहां बेंजामिन पीटर से कहता है तुम आखिर कल कहाँ थे, और ये भी कहता है तुम्हें कोई बुरा नहीं मानता। उसी टाइम थॉमस पीटर से कहता है तुम ऐसी कोई शैतानी नहीं करोगे, जिससे पीटर को लगता है उसे सब अभी भी बुरा समझते हैं। पीटर अपने भाई बहनों को बार्नबस के प्लान के बारे में बताता है और मदद करने को कहता है। वो सब मान जाते हैं और बार्नबस के घर जाते हैं, पर बार्नबस मना कर देता है। ये काम बहुत ही रिस्की था, पर पीटर और उसके भाई बहन बिलीव दिलाते वो ये काम कर लेंगे। दूसरी तरफ नाइजल बी को बताता है तुम्हें अगली स्टोरी पर काम करना है और बी के दिमाग में अलग आइडियाज डाल देता है। यहाँ पर बार्नबस अपना प्लान बताता है। एक मार्केट है जहाँ पर इतने वेजिटेबल्स और फ्रूट है कि वो पूरी ज़िंदगी उसे खा सकते हैं, लेकिन इस बार वो उसे नहीं चुराएंगे। वो उन्हें ड्राई फ्रूट्स के बारे में बताता है, हम इसे ही चुराने वाले हैं। वहाँ पर एक लड़की काम कर रही होती है जो कि हिलती भी नहीं है। उसका ध्यान तभी भटकता है जब वो सामने वाले लड़के को देखती है। तो पीटर पूछता है हम उस सामान को लेकर कैसे जाएंगे, तो वो बताता है वहाँ पर एक बूढ़ा आदमी आता है जिसकी गाड़ी में हम सारा सामान लेकर जा सकते हैं, लेकिन हमें और लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। तो पीटर अपने फार्म हाउस पर आकर और अपने दोस्तों को साथ लेके जाता है। अब ये सारे एनिमल्स मिशन के लिए निकल चुके थे। यहाँ पर बी की बुक रिलीज का दिन था। बी दूसरी बुक लॉन्च कर रही थी। इससे खुश होकर नाइजल उसे स्पोर्ट्स कार गिफ्ट करता है। बी बहुत खुश थी, वो rabbit की अलग अलग स्टोरी पर काम करने को राजी हो गई थी, लेकिन थॉमस इस बात से खुश नहीं था। इसलिए थॉमस गुस्सा करने नाइजल के पास पहुंचता है, जहां पर नाइजल उससे कहता है अगर तुम में इतना दम है तो मुझसे बॉक्सिंग करो, और वो नाइजल के पास बॉक्सिंग करने पहुंच जाता है। थॉमस नाइजल को बताता है हम बेबी प्लान कर रहे थे, लेकिन तुम्हारे आइडियाज़ ने बी का दिमाग खराब कर दिया है, वो अब पता नहीं क्या क्या करने लगी है। नाइजल को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहता है ठीक है कॉन्ट्रैक्ट खत्म, अब बी कुछ नहीं करेगी। बी को जब ये बात पता चलती है तो वो थॉमस से लड़ती है, अब जब मेरे साथ सब ठीक हो रहा है तो तुम ऐसा क्यों कर रही हो, तुम मुझसे दूर रहो, मैं सारा काम अकेले ही कर लूंगी। यहाँ पर अब वो दिन आ गया था जब सारे एनिमल्स चोरी करने वाले थे। ये वहाँ के सभी लोगों को मार गिराते हैं और ड्राई फ्रूट्स की ट्रॉली को रस्सी से बांध देते हैं, लेकिन ये जैसे ही विलियम को गिराते हैं उसके ऊपर चीज़ के बड़े बड़े क्यूब्स आकर गिर पड़ते हैं। उसमें से एक बड़ा सा क्यूब आके एक स्टॉल पर टकरा जाता है और यह स्टॉल लगाया था थॉमस ने अपने ही गार्डन के टोमेटोज को सेल करने के लिए। थॉमस का पूरा स्टॉल बर्बाद हो जाता है और उसे पीटर दिखाई देता है। थॉमस को लगता है इस बार भी सारी गलती पीटर की ही है। यहाँ पर बार्नबस सारे एनिमल्स को एक जगह इकट्ठा कर देता है, यहाँ से एनिमल्स को एनिमल शॉप में ले जाया जाता है। पीटर के सारे दोस्त को केज में बंद कर दिया जाता है। थॉमस यहाँ पर देखता है पीटर अलग गाड़ी में जा रहा था और दूसरी तरफ सारे एनिमल्स दूसरी गाड़ी में जा रहे थे। पीटर बार्नबस से पूछता है तुमने मेरे साथ चीटिंग क्यों की?
बार्नबस कहता है, मेरी तुम पर बहुत दिनों से नज़र थी, मैंने तुम्हारी बुक पढ़ी थी, इसी कारण मुझे तुम्हारे और तुम्हारे फादर के बारे में पता चला। मैं तो बस चोरी करना चाहता था, लेकिन मुझे पता चला तुम बहुत टैलेंटेड हो, इसलिए मैंने तुम्हें अपनी टीम में लिया। पीटर कहता है, वो मेरे भाई बहन हैं और मुझे उन्हें बचाना ही होगा, इसलिए वो उन्हें बचाने निकल जाता है। जहाँ पर थॉमस भी पहुँच चुका था। पीटर थॉमस को सारी बातें बता देता है कि हमारे साथ कुछ बुरा हुआ था, लेकिन अभी तुम मेरे सारे दोस्तों को बचाओ। थॉमस उस शॉप ओनर को पैसे देकर इन्फॉर्मेशन लेता है कि उन एनिमल्स को कहाँ सेल किया गया है, लेकिन पता चलता है कि उन एनिमल्स को बहुत दूर सेल किया गया है। इसी बीच उनकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाता है। अब ये लोग सोचते हैं बी को सब बताना ही होगा। पीटर और थॉमस का झगड़ा आपस में खत्म हो गया था। यहाँ हम देखते हैं बी की बुक नाइजल ने बहुत बड़ा मार्केट ओपन कर दिया था, यानी कि उसने पीटर के नाम से बहुत सारी चीज़ प्रोडक्ट कर दी थी, टॉयज़, कैप्स और भी बहुत कुछ। इसी के साथ ये लोग एक मूवी बनाने वाले थे। वो बी से बताते हैं कि मूवी का एंड बहुत ही खतरनाक होना चाहिए। तो बी कहती है, नहीं, हम ऐसे सिंपल रख सकते हैं। और उसी टाइम थॉमस वहाँ पहुँच जाता है और बी को कहता है, तुम्हें यहाँ से चलना होगा, तुम तो ऐसी नहीं थी जैसा तुम बिहेव कर रही हो। और बी भी समझ जाती है वो बहुत बड़ी गलती कर रही थी और वो नाइजल के साथ झगड़ा करके वहाँ से चली जाती है। वो लोग सारे एनिमल्स को ढूंढ निकालते हैं और एक एक कर सबको रेस्क्यू कर लेते हैं। फिर पीटर बताता है अभी एक काम बाकी है। ये लोग पहुंच जाते हैं बार्नबस के घर, जहां से ये लोग सारे ड्राई फ्रूट्स को उठाते हैं, लेकिन तभी वहां पर बार्नबस और उसके साथी आ जाते हैं। पीटर पहले तो उन्हें बातों में फंसाता है, फिर उन्हीं की ट्रिक उन पर अप्लाई करता है। वो सभी को रस्सियों से बांध देता है, जिससे वो सभी काफ़ी दूर तक खींचे चले जाते हैं। और अब इन सब एनिमल्स को एनिमल वैन बंद करके अपने साथ ले जाती है और पीटर सारे ड्राई फ्रूट्स को सारा के घर छोड़ आता है और पीटर अपने सारे भाई बहन से माफ़ी मांगता है और सभी उसे माफ़ कर देते हैं। एंड में हम देखते हैं थॉमस और बी को एक बेबी होता है और सारे rabbits उस बेबी का ख्याल रखते हैं। ओके गाइस, वीडियो कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मुलाकात होगी, तब तक कीप स्माइलिंग, बी हैप्पी।